Hello friends, welcome to Priya's kitchen. आज हम बनाएँगे malai kofta, जो कि हम मोस्टली रेस्टोरेंट में खाते हैं। आज हम घर पर बनाएँगे और वो भी बहुत आसान तरीके से। इसको बनाना ज़्यादा टफ नहीं है, बहुत इजी वे में बन जाती है। तो फ्रेंड्स, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। हमने पाँच बॉईल किए हुए मैश आलू लिए हैं, उसमें एक बाउल मैश किया हुआ पनीर, वन टेबल स्पून हरी मिर्च और अदरक को ग्राइंड किया हुआ है, वन फोर टीस्पून लाल मिर्च, वन फोर टीस्पून गरम मसाला, half teaspoon kitchen king masala, half teaspoon धनिया पाउडर और half teaspoon आमचूर पाउडर, हाफ़ टी स्पून नमक, आप टेस्ट अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। अब यहाँ हमने एक बाउल में थोड़ी सी मैदा ली है, जिसको हमको थोड़ा थोड़ा डालकर अपने आलू में मिक्स करना है और एक डो तैयार करना है। जैसे हम चपाती के लिए डो लगाते हैं, सेम उस तरीके से हमको डो तैयार करना है। तो हम ज़रूरत के जितना मैदा डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके और उसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो देखिए हमारा डो तैयार हो गया है एकदम अच्छे से। अब इसको हम थोड़ा रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं। यहाँ हमने पैन लिया है जिसमें हम ऑयल डालेंगे। यहाँ मैंने सरसों का ऑयल डाला है, जो कि हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। तो इसको गर्म होने देते हैं। और देखिए हमारा डो भी रेस्ट कर चुका है। अब इसके हम पेड़े बना लेते हैं छोटे-छोटे। तो इस तरीके से हमको छोटे साइज़ के पेड़े तैयार कर लेने हैं कोफ्ते के लिए, बिल्कुल इस तरीके से। और हमारे यहाँ सारे कोफ्ते तैयार हो गए हैं और ऑयल भी गर्म हो चुका है। तो चलिए एक एक करके हम कोफ्ते इसमें फ्राई करते हैं। और फ्लेम बिल्कुल कम रखना है। पहले हाई फ्लेम पर इसको गर्म कर लेना है तेल को और फिर एकदम स्लो फ्लेम पर इसको सेकना है। तो हमने अपने कोफ्ते पैन में डाल दिए हैं और इसको अच्छे से सेकना है। तो एक बार चेक करते हैं। देखिए हल्के हल्के ब्राउन हो गए हैं नीचे साइड से। इसको हम पलट देते हैं।
देखिए, यहाँ हमारे कोफ्ते एकदम अच्छे से सिक चुके हैं और देखिए बिल्कुल अच्छे दिख रहे हैं। अब हम एक एक करके निकाल देते हैं। बहुत अच्छी तरीके से हमारे कोफ्ते तैयार हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए अब करी बनाने की तैयारी करते हैं। तो यहाँ मैंने तीन प्याज, पाँच हरी मिर्च और चार टमाटर लिए हैं मीडियम साइज़ के। खड़े मसाले में हमने काजू लिए हैं, दो हरी इलायची, आठ से दस काली मिर्च और चार लौंग, एक दालचीनी का टुकड़ा। एक पैन में हम लेते हैं बटर, जिसको थोड़ा गर्म करना है। और जैसे ही बटर गर्म हो जाता है उसमें हमें डालना है जीरा। इसको हम थोड़ा रोस्ट करेंगे और इसमें डाल देंगे सारे खड़े मसाले। इनको भी हमको थोड़ा सा हल्का रोस्ट करना है। अब हम डाल देते हैं इसमें हरी मिर्च, प्याज। प्याज को हमको ज़्यादा पकाना नहीं है, मतलब ब्राउन नहीं करना, सिर्फ हल्का इसका कच्चापन निकालना है। तो इसको हम थोड़ा सा एक मिनट के लिए ढककर छोड़ देते हैं। तो एक मिनट हो चुका है, अब हम देखते हैं। देखिए प्याज एकदम सॉफ्ट हो चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर। टमाटर को भी हमें ज़्यादा पकाना नहीं है, तो हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून नमक, जिससे कि टमाटर जल्दी से गल जाएं। और इसको चलाकर एक मिनट के लिए ढककर छोड़ देना है। तो फ्रेंड्स, एक मिनट हो गया है और इसको चेक कर लेते हैं। देखिए टमाटर कलर चेंज कर चुका है, मतलब कि ये थोड़ा पक गया है। अब हम इसको थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने छोड़ते हैं। अब हम इसको ग्राइंडर की हेल्प से ग्राइंड करके इसका पेस्ट बना लेते हैं।
तो यहाँ हमने जार ले लिया है, अब इसमें हम इसको ट्रांसफ़र करते हैं और इसका पेस्ट बना के तैयार कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पेस्ट तैयार हो गया है। अब हम करी के लिए एक कढ़ाई लेते हैं जिसमें थोड़ा सा ऑयल गर्म करने रख दिया है। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाता है उसमें हमें जीरा डाल देना है। जीरा क्रैक होता है, उसके बाद हमको डाल देनी है अपनी करी, मतलब कि जो हमने पेस्ट तैयार किया था वो। तो हल्का फ्लेम ही रखना है फ्रेंड्स, वरना इसके छींटे आपके ऊपर आ जाएंगे। और देखिए हमारी करी में एक बॉयल आ गया है। अब हम इसमें कलर के लिए वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च डालते हैं और थोड़ा सा क्रीम डालना है। इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। और हाफ़ टी स्पून नमक ऐड करना है, क्योंकि नमक हमने पहले भी डाला हुआ था इसलिए कम नमक ही डाला है। अब इसको भी अच्छे से मिक्स कर देना है। हमारी करी बनकर तैयार हो गई है। तो चलिए सर्व करते हैं। यहाँ हमने ले लिए अपने कोफ्ते। इसके ऊपर डालेंगे हम करी। फ्रेंड्स हमेशा याद रखना, कोफ्ते करी के अंदर नहीं डालने, वरना ये सारे कोफ्ते एकदम मेल्ट हो जाएंगे और बिल्कुल भी टेस्टी नहीं लगेंगे। हमेशा malai kofta को ऐसे ही सर्व करना है। जिसको भी खाना है एक बाउल या प्लेट में उसको रखें और उसके ऊपर से करी डालें। और डेकोरेशन के लिए हमने डाल दिया धनिया पत्ती, ऊपर से थोड़ा क्रीम। और देखिए हमारे malai kofta कैसे दिखने में लग रहे हैं। खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपना experience मेरे साथ share करना ना भूलें। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको malai kofta कैसे लगे, और अच्छे लगे हो तो अपनी frnds family के sath share करें। इस video को लाइक, channel को subscribe और खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए। मिलते हैं किसी अच्छी सी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।